गुड मॉनिंग आज करने बच्चों हम लोग क्लास 11 का फिप्ट सेप्टर और कॉंप्लेक्स नंबर क्वाड़िट एक्विशन और एक्सराइज हमारे पास 5.1 तो शुरू करते हैं कोश्य नंबर 7 से इधिये यहां पर आपको सेस्टेटम्ट गश्य आपको पास एक वैख इसके साइज में आक पास एक वैल्यू है IOTA square is equal to minus 1 योच आपको पता है तो आपको श्को maximum हम सिंप्लिफिकेशन तक ले जाना है कहां तक आप यह सिंप्लिफाइब कर सकते हैं न कि आप उसको ए प्लस आयोटा बी की फॉर्म में चेंज करना होता है यानि कि जैसे कि कोई भी नंबर है तो उसको हम कहते न ए प्लस आयोटा बी यह तो होना चाहिए आपका इसको बदल सकते हैं तो इसको बदल दीजिए ठीक है तो शुरूब करते हैं हम लोग तो अब देखें बचयों यहाँ पर फेपर आयोटा स्कॉयर वेहरा आपको दिखनी रहूँगा तो ऐसा करते हम लोग, सबसे पहले ब्रैकेट ओपन करके, सारे आयोटावाले एक साथ और non-iota वाले एक साथ लेका जाते हैं ठीक है तो देखिए यहाँ पर आएगा यह 1 upon 3 प्लस iota 7 upon 3 इस bracket को भी खोल देते हैं प्लस 4 प्लस iota 1 upon 3 और इस minus को भी अंदर ले चाल लेते हैं minus minus plus 4 upon 3 minus plus minus iota अब इसको भी हटा देते हैं इसकी भी जरूद नहीं है और इसको बाहर एक साथ लगा देते हैं complete क्रिए लगा देते हैं अब देखते हैं यह 1 upon 3 non-iota वाला है यह भी और यह भी इनको एक साथ लिखते हैं 1 upon 3 plus 4 plus 4 upon 3 और iota वाले एक साथ plus square से लिख दूँ मैं 7 iota upon 3 इसको एक साथ plus यह भी iota upon 3 हो जाएगा और minus का iota एक साथ हो जाएगा अब LCM लेके इसको एक साथ solve करेंगे और इसको एक साथ LCM कितना जाएगा 3 और यह हो जाएगा 3 बंज़ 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 बं 12 और प्लस 4 इसका LCM एक साथ यह भी आज़ेगा 3 यह आज़ेगा 7 iota plus iota minus 3 बंज़ 3 iota यह हो जाएगा 12,4,16,17 plus 7 और एक 8 8 में से 3 किया तो कितना हुजता है 5 5 iota upon 3 ठीक है तो बस यही पे छोड़ दिएगे इसको यह हो जाएगा 17 upon 3 यह बिना iota के बना तो इसको एक आज़े सकते और यह iota into 5 by 3 यह होगे न a plus iota b की फॉर्मला यह होगे हमारा सिंबल है पुर्कुल अब करते हैं question number 8 अब देखें यहां पर है 1 minus iota का whole power 4 अब यह तो आपको इसका formula पता हो जैसे आपने यह तो आप जानते होंगे a plus b का whole square a minus b का whole square यह तो आपको पता है अब यह भी formula का आपको पता है तो ठीक है फिर तो आप direct इसको खोल दीजिए expand कीजिए और value रग दीजिए क्या हम इसको इस तरीके से कुछ कर सकते हैं इसमें changes तो आपने पढ़ा होगा बचो exponent and power में हम लोग एक formula पढ़ देते कि M या कोई number है M A ले लिजे A to the power M to the whole power N तो आप इसको लिख सेते A to the power M multiply by N यादे आपको यादे अगर power की power है तो वो multiply होती थी या ऐसा कह सकता हूँ मैं कि अगर कोई number M into N में तो क्या उसको इस तरह से तोड़ा जा सकता है यानि जैसे suppose कीज़े A की power यहाँ पर हो जाता 4 तो इसको ऐसा भी लिखा जा सकता है A की power 2 की whole power 2 व्योंकि 2 टू जा 4 ही होना है तो यहाँ पर भी हम इसको इस तरह से change कर सकते हैं कैसे इसको 1 माइनस आयोटा square का whole square बोल जा सकता है बिल्कुल वो लगा सकता है देखें यही तो हमने किया की power की power multiply होती है तो मतलब multiply होके जो आया होगा उसको भी power की power में तोड़ा जा सकता है है ना इससे हमें ये वाला value मिल गया ये तो हमें पता ही है ये A मैनस B का whole square है तो हम इसको कह लिए सकते है A square प्लस B square माइनस 2 इंटू A इंटू B और ये whole square भरवाला as it is रहेगा इससी क्या हो जाएगा 1 का square तो 1 ही होता है और प्लस आयोटा square का value कि इतना होता है माइनस 1 और माइनस का 2 आयोटा और ये whole square फिर इसको कह लिए सकते है हम लोग 1 माइनस 1 माइनस 2 आयोटा का whole square प्लस माइनस तो ये हाजएगा मारे पास 1 माइनस 1 तो हो जाएगा 0 तो ये हाजएगा माइनस 2 आयोटा का square और इसको हम कह लिए सकते है 2 का square हो जाएगा 4 माइनस का square हो जाएगा प्लस ये हो जाएगा 4 Aiota और Aiota का square बहिए 2 है यह इसके साथ भी जाएगा इसके साथ भी जाएगा इसके साथ भी जाएगा तो यह हो जाएगा 4 Aiota square again 4 Aiota square की value कितनी होती है minus 1 तो यह हो जाएगा minus का 4 ठीक है अब देखेंगे आप अब यह A plus Aiota की प्लस आयोटा बी की फॉर्म में तो बना नहीं, आप देख रहे हैं, यहाँ पर केवल आपको constant term देख रहा होगा, आयोटा वाली term तो देख नहीं दिए, तो कोई बात नहीं, इसके साथ आप 0 अपनी मर्जी सैड कर सकते हैं, है न, और उसी के साथ आप आयोटा लगा दीजि तो बस a प्लस आयोटा बी की फॉर्म बन गई है, ठीक है, तो बस यह हो गया हमारा final answer, minus 4 प्लस आयोटा इंटू 3, अब करते हैं, next question, question number 9, देखें, यह बचो, a प्लस बी का होल क्यूब, देख रहा हो, होल क्यूब हैं, तो हम इसमें a प्लस b का होल क्यूब वाला फॉर्मूला लगा देते हैं, क्या होता है, देखो, एक तो a क्यूब प्लस b क्यूब होता है, वो नहीं है, a प्लस b का होल क्यूब है, तो इसका फॉर्मूला होता है, a क्यूब प्लस b क्यूब प्लस 3, a भी बोल लिजिए, a प्ल अब इसको माल लीजे A और इसको माल लीजे B, value रखेंगे A cube यानि 1 upon 3 cube plus B cube यानिकी 3 iota का plus 3AB और A plus B, 3 into A into B और bracket में A plus B तो ये 1 upon 3, 3 is a 9, 3 is a 27, 1 का cube तो 1 ही होता है, 3 का cube हो जाएगा 27, ये cube इसके साथ भी आएगा, इसके साथ भी आएगा, लेकि जो 1 का cube होगा, वह तो 1 ही होगा, और 3 का cube हो जाएगा 27, ये हो जाएगा 3 का 27 और iota की power 3, या iota cube, plus, ये 3 से 3 कैंसल हो गया, यहाँ बचेगा केवल, 3 iota, यहाँ बचेगा, 1 upon 3 plus 3 iota, आप उसको solve कर लेते हैं हम लोग, 1 upon 27 plus 27, आप आयोटा की power cube को क्या हम ऐसा ले सकते हैं, आयोटा square into आयोटा, मैं देखिया, 3 power है, इनको हमने break कर दिया, 2 रेक, 3, आपको बता है न, इसका भी एक, यह अपने formula पढ़ा होगा, कि, m to the power n, multiply by m to the power, कुछ भी बोलीजे, s बोलीजे, तो यह जाता है, m to the power n plus s, आदा है आपको, कि अगर base same हो, तो power add हो जाती है, और अगर, तो इसका मतलब, किसी power को ब्रेक करना हो, तो आप इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, देखा, यह 3 power थी, तो हमने इसको तोड़ के इस तरह से लिख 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 लिख, यह Converse हो गया न, इसका, ठीक है, और plus 3 iota, और इसको आप अंदर भी लि जालेते हैं, plus 3 into 3 कितना हो जाएगा, 9 iota square, अब फिर 3 से 3 cancel हो गया, हमने इसको इसको इसलिए क्या बचों, क्योंकि iota cube को तो नहीं, लेकिन हम iota square को जानते है, iota square की value कितनी होती है, minus 1 हो गया, और यह रहेगा iota as it is, plus 3 से 3 cancel है, हम बचेगा क्योंकि iota, और plus iota square की value again होती है, minus 1, तो जाएगा, one upon 27, 27 बंज़ा 27, तो minus का 27 iota, plus iota, और 9 बंज़ा minus का 9, तो एक साथ ले लेते हैं, इन terms को, जो iota के बिना है, 27, अच्छा, यह 27 और 1, 27 iota ही देर है, एक iota ही देर है, तो minus plus minus ती हो जाएगा 26 iota, तो यह हो जाएगा आपका, हलसियमा आएगा 27, तो यह हो जाएगा 1 minus, 27, 9, 7 is a 63, carry 6, 9, 2 is a 18, 3, 9, 8, 6, 24, minus 26 iota, यह हो जाएगा कितना, minus का 242 upon 27, minus 26 iota, 4, 2, 6, 8, 2, 8, यहीं यह 3 का multiple तो नहीं है, ठीक है, तो यह 3 का multiple है, यह 3 का 9 का नहीं है, तो फिर उसको ऐसे ही छोड़ देते हैं हम लोग, यह हो जाएगा हमारा final answer, minus का 242 upon 27, minus 26 iota, ठीक है, यहीं हो जाएगा, इसके बाद solution यहीं रहेगा, यह हो जाएगा हमारा final answer, ठीक है, question number 9 हमारा complete हो गया, अब करते है, question number 10, यह भी देखिए, A plus B का whole Q भी है, तो solve करते हैं इसको, same question है, यह value रख लेते हैं, A cube, यहीं माइनस 2 का cube, अच्छा, एक चीज़ आप, अब देखिए, यहाँ पर बच्छों, यहाँ पर प्लस था, simple, यहाँ पर माइनस आगया है, तो कोई issue नहीं है, आप क्या कीजिए, दो तरीके से कर सकते हैं, यह तो मैं इसमें से माइनस को पहले ही भार ले लूँ, ठीक है, तो माइनस भार ले लेंगे, तो क्या हो जाएगा, यह पूरा अंदर प्लस हो जाएगा, यह आप क्या कीजिए, प्लस का ही formula रखिए, क्या रखिए, formula plus का ही रखी है और term के साथ उसका sign भी रखी है जैसे मैं यहाँ पर कर रहा हूँ मैं इसी formula पर रख रहा हूँ ठीक है लेकिन sign साथ साथ रखूँगा तो aq plus ही रखी है बीच में और b की जगा पर क्या रखी है minus 1 upon 3 iota का q इससे आपको कोई दूसरा formula a minus b का formula याद करने की जरूत जरूत नहीं पड़ेगी या कोई other trick लगाने की जरूत नहीं पड़ेगी बस यह ध्यान रखी है कि आप plus वाला formula ही रखी है sign साथ में रखते रहे हैं aq plus bq plus 3a square b हमें बाद में इसको solve करना ही है तो मैं यहीं पर रख देता हूँ 3a square b a की जगह पर कितना आएगा minus 2 square into b है यह into है ठीक है कोई sign नहीं यह तो मज़ला multiply है b कितना है minus का 1 upon 3 iota plus 3a और b square यह दिख रहा है आपको तो वही formula रखा है मैंने plus का पस values के साथ उनके sign भी रख दी है यहापर करते है 2 का cube कितना हो जाएगा 8 लेकिन sign किसका रहेगा minus का मैंने minus का cube यह रहा होगा minus into minus into minus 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 plus हो जाता है फिर plus minus again minus हो जाता है तो आप इसको direct भी समझ सकते है odd terms के लिए odd numbers के लिए अगर आप minus को multiply करते है तो result minus में ही रहता है जाएगर यहापर 2 होता तो यह plus हो जाता है यहापर 4 होता तो यह plus हो जाता है even में plus और odd में यह minus ही रहता है ठीक है अब यह भी minus में ही रहेगा तो कितना हो जाएगा plus अभी मैं इसको bracket में रखता हूँ तो minus का 1 upon 27 और आयोटा की पावर 3 plus 3 into 2 का square 4 minus का square plus 3 into 4 इसका minus खत्म हो जाएगा और इसके साथ भी minus और है minus 1 upon 3 आयोटा चीक अब plus 3 into minus 2 2 और 3 का square हो जाएगा 1 का square 1 minus का square plus 3 का square 9 और आयोटा का square आयोटा square अब 3 से 3 times cancel हो गया ये 3 से ये 3 गया कितना बचना है मारे पास minus 8 और इसको minus अब देखे 27 आयोटा क्यूब को आपने क्या लिगा था यादे आपको आयोटा क्यूब की value solve करके आती है कितनी minus आयोटा यादे यहाँ पर हमने भी किया थे कि आयोटा क्यूब जो था वो हमारे पास क्या बना था 27 ये ऐसा का ऐसा ही है बस ये जो आयोटा क्यूब था ये minus 1 into आयोटा ये नहीं minus आयोटा बन गया इसको मैं इस तरह से लिए सकता हूँ minus 1 upon 27 into minus आयोटा इसको ब्रैकेट को चेंज कर देते हैं ठीक है और plus 4 बनेज़ 4 minus का 4 आयोटा और plus 2 into आयोटा स्कूर आयोटा स्कूर की वैल्यू कितनी हुझाती है minus 1 और ये इसके साथ ही रहेगा इसका ध्यान रखीएगा ये minus इसके साथ भी है और upon में 3 भी था अब देखते है minus 8 अभी देखें minus minus plus हो गया आयोटा अपन 27 और plus minus minus 4 आयोटा और minus minus प्लस अब एक तरफ ले जाएए आयोटा वाले तो minus 8 plus 2 upon 3 और 4 आयोटा जाएगा में पास 3 एट जाएगा में पास 3 एट जाएट 24 plus 2 upon 3 और plus आयोटा माइनस 27 चाववण एकसो आट upon 27 समझे जाएगा यह 7 फोड़ जाएट 4 तो जाएट एट आट तू ठीक है इसको सॉख कर लेते हैं 24 में से 2 तो यह हो जाएगा 22 किसका माइनस का upon 3 plus आयोटा एकसो आट में से एक गया तो एकसो साथ माइनस का 107 आयोटा upon 27 ठीक है अब यह दोनों यह 3 का multiple नहीं है यह भी नहीं है तो इसको ऐसे छोड़ देते हैं ठीक है तो चाहे तो आप common ले लिए इसको माइनस को बाहर इसको इस तरह से लिख दीजे 22 अपान 3 प्लस आयोटा 107 अपान 27 यह जाएगा हमाना final answer तो यह होगा question number 10 तक हमारे पास complete अब करेंगे next video में question number thank you